So what's up everybody, it's Abai Reet here is back with a new video Lens के बीचा है अंदान, आप लोग देखरे जना दन टॉक्स Let's start Guys, मैंने अपनी प्रिवियस वीडियो में एम किया था 15 लाइक्स का और वो 15 लाइक्स आचुके है बहुत बहुत सुप्रिया और जैसा मैंने वादा किया था कि अगर 15 लाइक्स आ गए तो मैं एक मिड रेंज हेर वैक्स रिवियू करूंगा So here we go So आज का हमारा प्रोड़क्ट है Beardow Hair Wax Extra Strong Hold Crystal Wax So आज का हमारा प्रोड़क्ट यही है इसको मैंने फ्लिपकार्ट से खड़ीदा है इसको मैं आज apply करूंगा अपने उपर और review दूंगा कि इसका texture कैसा है holding कैसा है और वो मैं वीडियो के end में दूंगा सब कुछ जाने के लिए वीडियो end तक देखे जैसे कि मैंने अपने previous वीडियो में कहा था कि styling का first step होता है shampoo और उसके बाद आता है hair को dry करना तो hair को कैसे properly hair dryer से dry किया जा सकता है या volume up किया जा सकता है इसके उपर भी मैंने वीडियो बना दिया है अगर आपको check out करना हो तो link description पर या फिर eye button पर मिल जाएगा तो मेरा sample अलड़ी हो चुका है और मैं बालों को dry भी कर चुका हूँ अब इस product को directly apply करेंगे अब बालों करेंगे So styling done अब result आपके सामने है जो है वो है आप लोग खुद देख सकते हैं जो मेरे point of view से मैं इसे एक classic और glossy looks कहूंगा अब आते है product के details में तो यह product एक mid-range product है और यह कोई cream wax नहीं है यह gel wax है जिसको practically crystal wax कहते है तो इस gel wax का एक negative point यह है कि यह कुछ घंटों बाद अपना holding loose कर देता है लेकिन इसका ingredients मैंने परा और यह समझा कि इसका एक positive point भी यह है कि यह जैसे कोई cheap ingredient से नहीं बना है अच्छी quality के ingredient से बना है तो यह आपके hair को कम damage करेगा और एक glossy और bouncy looks देगा तो यह था आज का मेरा opinion तो आज का वीडियो इतना है अगर वीडियो अच्छा लगे तो like कर देना, subscribe कर देना, bell icon को click करना ताकि मेरा हारेक आपडेट्स आपके पास सबसे पहले पोटेट्स और मैं इस भार भी aim रखता हूँ 20 likes का, अगर 20 likes आ गए तो ऐसे ही मज़दार वीडियो आपके लिए लाओंगा तो मिलता है नेक्स वीडियो में, till then टेक केर, गुट बाई